Hi friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूं। और जो वीडियो के नीचे लाइक का बटन होता है उसे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ soya मेथी आलू की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही हेल्दी होती है। सोया तो आपको पता होगा बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, बहुत ही हेल्दी भी होता है। तो आ, आपने मेथी आलू तो बनाया होगा पर सोया मेथी आलू शायद नहीं बनाया होगा, तो एक बार बना के आप देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पे मैंने सोया लिया है, इस तरह का सोया होता है अगर आपने नहीं देखा हो तो। और इस तरह से सोया को हम बारीक कट कर लेंगे और जो हमारी मेथी है, मेथी को भी हम बारीक कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मेथी को मैंने बारीक कट कर लिया है और उसके बाद फिर हम अच्छे से
धो लेंगे सब्जियों को। और यहाँ मेथी भी हमने कट कर लिया है।
तो यहाँ पे मैं दोनों भाजी को अच्छे से पानी में और दो तीन पानी में करके मैं अच्छे से वॉश कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से इसको वॉश करने के लिए मैंने पानी लेना है हमें, तो मैंने यहाँ पानी ले लिया है और अच्छे से इसको मुझे वॉश करना है। वॉश करने के बाद इसको हम छान के रख लेंगे। फिर इसके लिए हमें तड़के में डालने के लिए हमें लेना है चिली और गार्लिक, जिससे कि टेस्ट और फ्लेवर दोनों बहुत अच्छा आता है। यहाँ पे मैंने लिया है दो पोटैटो चॉप करके ले लिया है, साइज़ आप कैसा भी रख सकते हैं। अब मैंने कढ़ाई लिया है, कढ़ाई में डाला है मैंने मस्टर्ड ऑयल, क्योंकि मस्टर्ड ऑयल में ही टेस्ट अच्छा आता है, तो मस्टर्ड ऑयल में ही आप बनाएं तो अच्छा है, और बाकी कोई तेल ले सकते हैं। जीरा डाला मैंने यहाँ पे, और मैंने यहाँ पे गार्लिक और चिली को भी ऐड कर दिया है। और उसके बाद इसे हम अच्छे से भून लेंगे। अब इसी में हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा हल्दी, क्योंकि ग्रीन वेजिटेबल है तो बहुत हल्दी की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है। उसके बाद जो पोटैटो हमने चॉप करके लिया था वो मैं पहले डालूँगी। तो यहाँ पे मैंने पोटैटो को भी ऐड कर दिया है। अब इसे थोड़ी देर एक दो मिनट के लिए भून लूँगी मैं, एक बार कवर करके, क्योंकि जो सोया है और मेथी है दोनों बहुत जल्दी गल जाते हैं। तो हमें पहले आलू को पहले उसको हमको पका लेना चाहिए थोड़ा सा, उसके बाद हमें जो हमारी भाजी है उसको ऐड करना चाहिए। तो यहाँ पे आ, हो गया है आलू। अब मैं इसके ऊपर जो मेथी सोया चॉप करके लिया था वो मैं ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने ये ऐड कर दिया है, तो आप देख सकते हैं ऐड करके। अभी साल्ट ऐड नहीं करेंगे क्योंकि भाजी गलेगी तो हमें उसका पता नहीं चलेगा, तो पहले हम इसे कवर कर देंगे। देख सकते हैं आप इसकी क्वांटिटी कितनी कम हो गई है। अब हम इसे चला लेंगे, उसके बाद हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। तो यहाँ पे चला के एक बार आप देख सकते हैं अभी आलू नहीं पूरा अच्छी तरह से गला है। तो अभी हमें कवर करेंगे फिर से इसको।
तो ये भाजी बहुत टेस्टी बनती है और साथ में हेल्दी भी होती है, तो आप ज़रूर बनाइए, आपको ज़रूर पसंद आएगी। और मुझे तो सोया बहुत पसंद है। और फिर से हम इसे कवर कर देंगे। फिर हम एक दो मिनट के बाद वापस से इसके अंदर हम देखिए साल्ट ऐड कर रहे हैं। और तो स्वाद के अनुसार साल्ट ऐड करने के बाद इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। मिक्स करने के बाद कवर करेंगे, फिर दो तीन मिनट पकाएंगे इसको। उसके बाद फिर हम इसको चेक करेंगे। तो इसको अब मैं कवर कर दूंगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने कवर करके फिर से ओपन कर लिया है। और फिर हमें इसे लगातार चलाते, बीच-बीच में चलाते रहना है, क्योंकि हमारी सब्ज़ी नीचे लगे नहीं और अच्छे से हमारी जो सब्ज़ी है वो बने। तो अभी वापस से मैंने इसको चला दिया है और एक बार और कवर करूँगी, क्योंकि अभी आलू अच्छे से नहीं हुआ है। तो अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे थोड़ा सा सब्ज़ी मसाला और उसके बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो यहाँ पे मिक्स कर दिया। अब मैं एक दो मिनट के लिए और कवर करूँगी और फिर हमारी सब्ज़ी हो जाएगी रेडी। और फ्रेंड, इसको आप खाइए पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ, दाल चावल के साथ, सबके साथ बहुत टेस्टी लगती है और आपको बहुत पसंद आएगी। तो मेरी सब्ज़ी रेडी हो गई है। अब मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसको। तो देख सकते हैं आप कितनी अच्छी बनी है, कलर भी कितना अच्छा आया है। तो यहाँ पे मैंने सर्व कर लिया है और मेरा मेथी सोया पालक रेडी हो गया है और बहुत टेस्टी बना है। और आप ज़रूर बनाइए और बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपको कैसी लगी। अगर आप और लाइक करना फ्रेंड्स बिल्कुल ना भूला करिए, लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है आगे और अच्छी अच्छी रेसिपी लाने के लिए। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा दीजिएगा। और मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.